अरे पही टेक्शर अलग होते हैं हर किसी के बाल का, हर किसी के बाल का टेक्शर तीरे खड़ा हुआ है कि बाल पापा कहते हैं कि बड़ा नाम करेगा, बेटा हमारा ऐसा काम करेगा, ये गाना अपने खुब सुना होगा हर पिता अपने बेटे से कुछ ऐसी ही उमीद रखता है ये फिल्मी गाना आज भी जिवन्त लगता है लेकिन बिहार की सियासत में चिराख पासवान के कारणामे कुछ ऐसे हैं कि आप देखेंगे तो आपके होश उड़ जाएंगे चिराख पासवान ने जो कारणामा किया है अपने पिता की निधन के बाद वो कारणामा आपको चौका देगा दरसल पिता की मौत के बाद चिराख पासवान ने जो सियासी एमोशनल ड्रामा किया है उसका पूरा वीडियो न्यूज फोनेशन आपके सामने लेकर के हाजिर हुआ है उस पूरे वीडियो में चिराग पासमान किस तरीके से स्किप्ट पढ़ते हैं अपने पिता के निधन पर किस तरीके से लोगों को एमोशनल ब्लैक मेल करते हैं इस वीडियो में पहले देखिए अरे भई टेक्शर अलग होते हैं हर किसी के बाल का हर किसी के बाल का टेक्शर तेरे खड़ा हुआ है कि बाल थोड़ो सब्सक्राइब लेकमी गयो और शला जास स्टार्ट भाई यह रिमोट है इसके लेह इतना पास आईगा तो हुआ है रिमोट किसका है और लॉस्ट अपलट अब आ गया था फ्लोट हम जी अब भेहर के बच्चे इस यहार किट्च तो आस आईग्चे तो आईग्स हाँ देने की बात हो एक सब्सक्राइब करोगे ना कट एडिट आप कर लोगे आगे पीछ आगे पीछ आगे पीछ आप करोगे हैं ना मैंने जो शुरू में बोला था ना वहला एक दम सब्सक्राइब काम करता हूं शुरू की लाइने हैं ठीक है कट एडिट करेंगे भाई सिंगल कैमरा इस शूट कर रहे हैं यह करने के बाद एक एक कट और करके ठीक है वो मेरे तमाम प्रत्याश्यों वाली एक लाइन ले लें करेंगे हैं ठीक है हाँ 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 रेडी है एक सेकंड भाई मैं लाइन भूल गया मुझे बोलना क्या था हाँ होड़ा पगला गया हो गया भाई हम विहारी फास को समर्पित करने पर आगे हैं बोल रहे हैं कि शूरू जैकरो इसकाद मैं एक टेक और कर दूंगा पहल जैसा जाएं सारी हाँ अब एक दम अलग ही ले रहा हूं आप कंडिनी रोल है ना में बूलू ना बिहार की बात करें तो चिराग पास्वान जो हैं रामविलास पास्वान को लेकरके बड़े इमोशनल ट्वीट करते रहे हैं चिठी लिखते रहे हैं अपने समर्थकों के नाम पर कहते रहे हैं कि उनके लिए बिहार फर्ष्ट बिहारी फर्ष्ट तो जरूर है लेकिन वो तभी है जब तक जब उनके पिता जो हैं वो स्वस्थ हो जाएं लिहाजा कोरोना के पूरे काल में छे महीनी से जादा वक्त तक चिराख पासवान पटना नहीं आए दिली मे डिला डाले रहे अपने पिता की दिखभाल का ड्रामा करते रहे लेकिन जब पिता की मौत हो गई यानि जब रामगलास पासवान का निधन हुआ उसके बाद बेटा बजापती पूरी एक टीम ले करके इमोशनल ड्रामा करता वह नजर आता है आखों में जूठे आशू है सियासी ड्रामा है, इमोशनल कार्ड खेलने की पूरी जो कोशिश है वो चिराक पासवान नहीं तरफ से की गई है सबसे बड़ी बात ये चिराक पासवान हर सभा में अपने पिता का नाम लेते हैं उनके काम का जिक्र करते हैं ये कहने के कोशिश करते हैं कि डामगलास पास और यहां तक कहता है कि उसके बाल का टेक्श्चर अलग है इस ही चलाता है उसके हाथ में बिहारी फिर्स्ट का एक पैमप्लिट है जिससे वो ठंडी हवा अपने चेहरे पे लाता है और बाल के टेक्श्चर की बात कहता है तस्वीरों में तो यह भी नजर आ रहा है कि पासवान अपनी आखों को नम करते हुए नजर आते हैं चोड़ जाते हैं पुरे वीडियो के साथ है अरे वह टेक्श्चर अलग होते हैं हर किसी के बाल का हर किसी के बाल करेंश्चर तेरह खड़ा हुआ यह बाल यह फुट है इसके लिए इतना पास आजी गए तो यह बाल के बात हुगे तो आगे पीछा आगे पीछा आगे पीछा आपकर होगे हा मैंने शुरू में बोला था ना वह वह एकदम सब्सक्राइब करता हूं शुरू की लाइन हैं ठीक है कट एड़ेट करेंगे भाई सिंगल कैमरा यह शूट कर रहे हैं यह करने के बाद एक कट और करके ठीक है वो मेरे तमाम प्रत्याश्यों वाली एक लाइन ले लेंगा है ठीक है हाँ वो बोलना किया था हाँ होड़ा पगला गए हो गया बही हम बिहारी फ़स को समर्पित करने पर आगे हैं बोल रहे हैं कि शुरू से करो इसकाद में एक टेक और कर दूं हुआ पहले एक समर्पित वाला दे देता हुँ ताकि अपने बास फुटेज़स आ जाएं सारी आप पहां पे थे अपसर शाही वाले में थे हानी मैं अब एकदम अलागी ले रहा हूं कंटिनीव रोल है न मैं बूलू हुआ हुआ मैं हुआ है नहे फुआ़स को शान साय में टेग्री लेग्रज़स मालmy कंटिनीवолод कंट Our